हेलो एवरीवन, सो कैसी है मेरी बच्चा पार्टी? तो बच्चों, ये जो चैप्टर है क्लास टेंथ का सबसे टिपिकल चैप्टर, एंड काफ़ी सारे स्टूडेंट्स are saying कि sir carbonanditscompound cover कराओ, पीरियोडिक एंड ये सब तो हम चैप्टर्स कर लेते हैं, but carbonanditscompound chapter हमारी समझ से बाहर है। मतलब that is a very tricky chapter. So मैंने एक इनिशिएटिव लिया है बच्चों, आप सभी अप्रिशिएट करोगे तो बहुत ही अच्छा रहेगा आ, आने वाले टाइम में, ठीक है। आपको इस चैप्टर से बहुत प्यार हो जाएगा। एंड जितने भी बच्चे अपने क्लास नाइन्थ के हैं और क्लास टेंथ के हैं, आप उन बच्चों तक ये वीडियो को पहुंचाने में मेरी मदद करना, because मैं तो वीडियो बना रहा हूँ बेटा उनको हेल्प करने के लिए, बट अगर उन तक पहुँचेंगे नहीं तो इन वीडियोस का उतना कुछ फ़ायदा होगा नहीं। सो मैक्सिमम जितने भी बच्चों तक ये बात पहुँचेगी, ये आवाज़ पहुँचेगी, उनको ये हेल्प होगी। अब कार्बोनेट्स कंपाउंड में क्या है कि ये इतना इंपॉर्टेंट चैप्टर है कि अगर आप क्लास इलेवेंथ में जाइए, क्लास ट्वेल्थ में जाइए, एंड इवन आफ्टर क्लास ट्वेल्थ, पूरा organic chemistry का ये बेसिक है। सो अगर आपको ये चैप्टर नहीं आता है तो आगे जाके काफ़ी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, but if you know this chapter very well, फिर आप समझ लो कि आपको इलेवेंथ ट्वेल्थ में organic chemistry में बहुत ही मज़ा आने वाला है, ठीक है। तो अब मैं क्या करूँगा, इस पूरे चैप्टर के अंदर मैं बहुत शॉर्ट शॉर्ट वीडियोस बनाऊँगा, ठीक है, क्योंकि इलेवन ट्वेल्थ में तो हम फिर भी ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव मिनट्स की वीडियो बना देते हैं। यहाँ मैं आपको कोशिश करूँगा टेन मिनट्स ट्वेल्व मिनट्स के आसपास वीडियोस बनाने की, या फिफ्टीन मिनट्स के आसपास, एंड सो that पूरा चैप्टर कवर हो जाएगा हमारा आराम से, और आप आराम से एक एक दो दो वीडियो देख सकते हैं जब भी आपको मन हो या जब भी आपको रिक्वायरमेंट हो, जब भी आपका एग्जाम आ रहा है। I promise you all कि NCERT की कोई भी लाइन यहाँ पर अनटच्ड नहीं रहेगी। अगर आपने ये पूरा सीरीज़, पूरा प्लेलिस्ट अच्छे से देख लिया तो एक भी लाइन NCERT की आपकी नहीं बचेगी, पूरा मैंने कवर किया है। And once this is over, मैं एक वीडियो ऐसी लेके आऊँगा जिसमें मैं इस पूरे चैप्टर के क्वेश्चंस के आंसर्स डिस्कस करूँगा कि कैसे इनके आंसर्स लिखने होते हैं और क्या इनके क्वेश्चंस के आंसर्स होंगे। और अभी भी मैं अभी भी आपको क्वेश्चन सारे साथ साथ दिखाता रहूँगा। If you are very studious, अगर आप मेरी सारी बात मानेंगे सो इस चैप्टर के सारे क्वेश्चंस आप बहुत इजीली सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। तो जब भी आपको ये वीडियो मिले तो आपको क्या करना है, इस वीडियो को देखना है and sit with the pen and paper, अपने नोट्स बनाते जाना है, ठीक है, और मज़े से एंजॉय करते रहिए। अच्छा, आपका फीडबैक, आपके कमेंट्स मेरे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो आपको जो भी प्रॉब्लम है, something you want to add और some information you want to add और something you want to tell जिससे ये टॉपिक और अच्छा हो सकता है नाइन्थ टेंथ के स्टूडेंट्स के लिए, तो बिल्कुल बताना मुझे, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं बच्चों with our new chapter that is carbon and its compounds. Okay, once this chapter is over, ये तो बहुत बेसिक है चैप्टर, ठीक है, जिनको भी रिक्वायरमेंट है वो पढ़ सकते हैं। इसके बाद मैं आपको आगे ऑर्गेनिक में भी लेके जाऊंगा, ठीक है। So carbon and its compounds, so food, clothes, medicine, books, ठीक है, ऑल these species और all these items, materials are based on the carbon. आपके आसपास कार्बन बहुत है। The amount of carbon present in the earth crust is quite much. The earth crust has only 0.02% carbon, like carbonates, hydrogen carbonates, coal and petroleum. So carbonates क्या होते हैं? सी ओ थ्री टू माइनस, अपने नोट्स में लिखते रहें। Hydrogen carbonates is bicarbonate, H C O three minus, इनको बाइकार्बोनेट बोलते हैं, इनको कार्बोनेट बोलते हैं। कोल एंड पेट्रोलियम तो आपको पता है। And C O two is carbon dioxide which is 0.03%. So इतना कम अमाउंट में होने के बावजूद भी carbon seems to be immense importance, इसकी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। आजकल आपने देखा भी होगा चारकोल इतना सुनने में आ रहा है, चारकोल टूथपेस्ट, चारकोल सूप, है ना, charcoal toothbrush, charcoal face wash, तो सब कार्बन से रिलेटेड है बच्चों, ठीक है। Can you tell me ये किसका स्ट्रक्चर दिखाया है इन्होंने? कमेंट सेक्शन में बताना, ठीक है। बहुत इंटरेक्टिव रखते हैं ताकि आप अपने डाउट्स आराम से पूछ सको। सबसे पहला पॉइंट है bonding in carbon. So the covalent bond. देखिए कार्बन कोवेलेंट बॉन्ड बनाता है। क्यों बनाता है कोवेलेंट बॉन्ड? दो बॉन्ड आपने पढ़े होंगे, एक पढ़ा होगा आयनिक बॉन्ड जो ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन से बनता है, जिसको इलेक्ट्रोवेलेंट बॉन्ड भी बोलते हैं। दूसरा होता है कोवेलेंट बॉन्ड जो शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन से बनता है। तो इसके बारे में मैं आपको कुछ डिस्कस करके बता देता हूँ। देखो बेटा, सपोज आपके पास दो स्टूडेंट्स हैं, एक का नाम है चंगू और दूसरे का नाम है मंगू। और कोई बिजनेस है जो वन लाख रुपीज़ में स्टार्ट हो सकता है, मतलब अगर आपके पास वन लाख रुपीज़ है तब आप उस बिजनेस को स्टार्ट कर सकते हो। बट चंगू के पास भी फिफ्टी थाउजेंड है और मंगू के पास भी फिफ्टी थाउजेंड है। क्या अकेले चंगू बिजनेस स्टार्ट कर सकता है? नहीं कर सकता। क्या अकेले मंगू बिजनेस स्टार्ट कर सकता है? बिल्कुल भी नहीं कर सकता। बट अगर ये एक जॉइंट अकाउंट ओपन कर दें, एक कॉमन अकाउंट ओपन कर दें और उसमें अपने फिफ्टी फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ रख दें, देन इट बिकम्स वन लाख, और वन लाख में हम आराम से बिजनेस रन कर सकते हैं। तो ये क्या किया इन्होंने, अपने पैसे का क्या किया बच्चों, शेयरिंग। शेयरिंग इज केयरिंग, है ना। तो अगर शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन से कोई बॉन्ड बनता है तो उसको कोवेलेंट बॉन्ड बोलते हैं। सो कार्बन जो है कोवेलेंट बॉन्ड बनाता है, ठीक है। आपको पता भी है कि कार्बन होता है अपना टू कॉमा फोर, आपने देखा होगा सी सिक्स ट्वेल्व लिखा हो, है ना। This is the atomic number, इसको एटॉमिक नंबर बोलते हैं, जो नीचे नंबर लिखा हुआ है, और इसको मास नंबर बोलते हैं। तो कार्बन के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं? सिक्स। कितने प्रोटॉन्स हैं? सिक्स। और कितने न्यूट्रॉन्स हैं? Upper number minus lower number, that is your six. So six proton है, सिक्स इलेक्ट्रॉन है और सिक्स ही न्यूट्रॉन्स हैं यहाँ पर, ठीक है। और सिक्स इलेक्ट्रॉन्स को हम कैसे लिख सकते हैं? Two comma four. First shell में दो इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं, सेकंड में एट आ सकते हैं, बट यहाँ पर चार ही बचते हैं, है ना। छः छः करने हैं ना टोटल, तो टू प्लस फोर सिक्स। अब ये कोवेलेंट बॉन्ड क्यों बनाता है? तो कोवेलेंट बॉन्ड बच्चों ये इसलिए बनाता है क्योंकि आपने एक टर्म पढ़ी होगी वैलेंसी, कि भाई कौन अपने आउटर मोस्ट शेल में एट इलेक्ट्रॉन करने के लिए कितने इलेक्ट्रॉन्स को लूज या फिर गेन कर सकता है। तो इसको अगर यहाँ पर एट करने हैं या फिर टू करने हैं, तो या तो ये चार इलेक्ट्रॉन किसी को दे दे, माइनस फोर इलेक्ट्रॉन, तो इसके पास टू बचेंगे, ये हीलियम की तरह स्टेबल हो जाएगा। या इसको चार इलेक्ट्रॉन कोई दे दे तो ये टू कॉमा एट हो जाएगा लाइक नियॉन। दोनों ही केस में ये नोबल गैस की तरह स्टेबल हो जाएगा। तो चार इलेक्ट्रॉन लूज भी कर सकता है, गेन भी कर सकता है, इसलिए इसकी वैलेंसी को हम प्लस माइनस फोर बोलते हैं। और ये शेयरिंग करता है इलेक्ट्रॉन्स की, इसलिए ये कैसे बॉन्ड बनाता है, कोवेलेंट बॉन्ड बनाता है। आई होप आपको यहाँ तक सब कुछ समझ में आ गया होगा बेटा। आगे देखिए यहाँ पर क्या बताया कि एसिटिक एसिड एक कंपाउंड है, आपने विनेगर सुना होगा, सिरका। क्लोरोफॉर्म, क्लोरोफॉर्म तो वो कंपाउंड है जिसको हैंकी पे लगा के किसी को भी बेहोश कर देते हैं ना, मूवीज में दिखाते हैं, हैंकी पे लगाया और सामने वाले इंसान को सुला दिया, बट इतनी जल्दी ये काम नहीं करता एक्चुअल में। Ethanol is a alcohol and methane is a gas, marsh gas बोलते हैं इसको। तो यहाँ पर आप इनके मेल्टिंग पॉइंट, बॉइलिंग पॉइंट देख सकते हो, ये कैल्विन में है, है ना।
बहुत ही कम है। आपको याद भी होगा temperature in kelvin is degree Celsius plus two seventy three. तो केल्विन को अगर डिग्री सेल्सियस में कन्वर्ट करना है तो अगर आप इनको करके देखो कन्वर्ट करके, जैसे 290 केल्विन है, अगर मैं इसको डिग्री सेल्सियस में करना चाहूँ तो डिग्री सेल्सियस में कितना होगा ये 290 माइनस 273, तो अराउंड इट इज़ 17 डिग्री के आसपास आ रहा है ना। तो कितना कम टेम्परेचर है ये। तो यहाँ पर इन्होंने बताया है कि मोस्ट ऑफ द कार्बन के जो कंपाउंड्स होते हैं they are poor conductors of electricity and from the given data, जो आपको यहाँ पर मैं डाटा दिखा रहा हूँ, we can say the melting point of the carbon compounds and the boiling point of the carbon compounds is very low as compare to the ionic compounds. क्योंकि आयनिक कंपाउंड के अंदर क्या होता है बेटा, प्लस माइनस होता है, सो बहुत स्ट्रांग फोर्सेज होती हैं उनके बीच में, ठीक है। अब बहुत स्ट्रांग फोर्सेज होती हैं, इसी वजह से क्या हो सकता है, इसी वजह से उनका मेल्टिंग पॉइंट बॉइलिंग पॉइंट काफ़ी हाई होता है, ठीक है। आगे देखते हैं, since these compounds are non-conductors of electricity, we can conclude that bonding in these compound do not give rise to any ions. तो मतलब जो कोवेलेंट कंपाउंड्स हैं, ठीक है, अ, उनको आप ब्रेक करोगे तो आयंस नहीं बनेंगे, ठीक है। क्लियर है यहाँ तक? आगे चलते हैं। अब देखिए कार्बन के अंदर दो चीज़ें बहुत कमाल की हैं बच्चों। Elements forming ionic compounds can achieve this by either gaining or losing of the electrons. अब कार्बन के पास कितने हैं? चार इलेक्ट्रॉन्स हैं, तो वो चाहता है कि या तो उसको कोई चार इलेक्ट्रॉन दे दे या उससे कोई चार इलेक्ट्रॉन ले ले। बट मज़े की बात क्या है, मज़े की बात यह है बच्चों, it could gain four electrons and जब भी कोई स्पीशीज इलेक्ट्रॉन गेन करती है तो उस पर नेगेटिव चार्ज आता है। But it would be very difficult for the nucleus, ऐसे न्यूक्लियस के बहुत मुश्किल है चार इलेक्ट्रॉन गेन करना, क्योंकि उसके पास सिर्फ सिक्स प्रोटॉन है, है ना। तो सिक्स प्रोटॉन सिक्स इलेक्ट्रॉन को आराम से होल्ड कर सकते हैं, बट सिक्स प्रोटॉन अगर टेन इलेक्ट्रॉन को होल्ड करेंगे तो that will be a very difficult process. तो चार इलेक्ट्रॉन गेन करना इतना ईजी काम नहीं है। दूसरा केस है कि भाई ये चार इलेक्ट्रॉन क्या कर दे, लूज कर दे। तो अगर लूज करेगा तो पॉजिटिव चार्ज आएगा, कैटायन आएगा। बट चार इलेक्ट्रॉन को लूज करना समझ रहे हो? बहुत ज़्यादा एनर्जी की ज़रूरत पड़ेगी उन इलेक्ट्रॉन्स को छोड़ने के लिए, क्योंकि प्लस माइनस क्या करते हैं, एक दूसरे को टाइटली होल्ड करके रखते हैं। अब न्यूक्लियस पे पॉजिटिव है, इलेक्ट्रॉन पे नेगेटिव है। अब आप क्या चाह रहे हो कि पॉजिटिव इस नेगेटिव को छोड़ दे, तो पॉजिटिव नेगेटिव को बहुत टाइटली पकड़ता है, है ना, तो उसको छोड़ना बहुत मुश्किल है। तो चार इलेक्ट्रॉन को लूज़ कराने के लिए बहुत ज़्यादा एनर्जी की ज़रूरत है। तो ना तो ये चार इलेक्ट्रॉन गेन करता है ना ही लूज़ करता है। इस प्रॉब्लम को कैसे ओवरकम करता, कम करता है ये? By sharing the valence electrons with the other atoms. ठीक है, यहीं से कार्बन के अंदर कोवेलेंट बॉन्ड की कहानी शुरू होती है एंड ऐसा करने से ये नोबल गैस की कॉन्फ़िगरेशन को अटेन कर लेता है and it becomes very very stable. तो आप अब इतना रीड करके आओ बेटा, नेक्स्ट लेक्चर में आई विल शो यू कि कैसे ये शेयरिंग करता है। एंड वीडियो में बने रहें, प्लेलिस्ट को अच्छे से एंजॉय करते रहें। बहुत छोटे-छोटे लेक्चर्स में इसके आपको बनाऊंगा ताकि आपको कभी भी लोड ना हो। एंड आपको अगर 15 मिनट्स भी हैं, मान लो आपको आप कभी कहीं पर बैठे हो, आपके पास सिर्फ 15 मिनट है, तो 15 मिनट में भी आप कुछ ना कुछ प्रोडक्टिव कर सकते हो। Thank you very much, enjoy.